नमस्कार, मैं अभिराज और आप देख रहे हैं VK News. तो चलिए बढ़ते हैं हमारी खबर की तरफ। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी अक्सर गलत बयान को लेकर सुर्खियों में बने रहते हैं। कहा जा रहा है कि कांग्रेस की बुरी हालत के लिए राहुल गांधी की बयानबाजी काफी हद तक जिम्मेदार है। राहुल जितना बोलते हैं उसमें ज्यादातर झूठ निकलता है, फिर चाहे वो बात राफेल की हो जिसमें राहुल गांधी को मुंह की खानी पड़ी थी। उन्होंने राफेल सौदे को लेकर पीएम मोदी पर गंभीर आरोप लगाए, जनता को मोदी सरकार के खिलाफ भड़काया, लेकिन बाद में ये सभी आरोप बेबुनियाद साबित हुए। सुप्रीम कोर्ट ने भी राहुल पर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का मामला दर्ज किया, जिसके बाद उन्हें अदालत से माफी मांगनी पड़ी। इसके बाद कांग्रेस की बहुत बुरी फजीहत हुई थी। जनता कांग्रेस से इतनी नाराज हुई कि लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस में हराकर बता दिया कि वो झूठे और फरेबियों के साथ कभी खड़ी नहीं होगी। अब राहुल गांधी वैसा ही एक और मामला लेकर आए हैं। यह मामला क्या है और इसमें कितना दम है? क्या यह मामला भी राहुल गांधी के लिए एक राफेल की तरह गले का फंदा बन जाएगा? तो आइए आपको बताते हैं कि राहुल के इस नए मुद्दे में कितना दम है। दरअसल आपको बताएं कि वी वी I P के लिए आठ हज़ार करोड़ रुपए से ज्यादा में दो एयरक्राफ्ट को खरीदे जाने पर राहुल गांधी के हमलों को बीजेपी सूत्रों ने निराधार बताया है। आने वाले दिनों में बीजेपी राहुल पर तीखे पलटवार करते भी दिख सकती है। दूसरी तरफ आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि वी वी I P विमानों का प्रोक्योरमेंट प्रोसेस UPA सरकार के दौर में ही शुरू हो गया था और मोदी सरकार ने सिर्फ इसे उसके अंजाम तक पहुंचाया है। इसके अलावा ये विमान स्पेशली प्रधानमंत्री मोदी के लिए नहीं बल्कि बाकी वी वी I P के लिए हैं और ये इंडियन एयरफोर्स के हैं, ना कि प्रधानमंत्री के। ये विमान नए नहीं हैं बल्कि बोइंग ने वी वी I P की यात्रा के लिए इसमें कुछ खास बदलाव किए हैं। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने वी वी I P के लिए एयरक्राफ्ट खरीदने पर हमला करते हुए पंजाब के नूरपुर में कहा कि एक तरफ पीएम मोदी आठ हज़ार करोड़ रुपए में दो एयरक्राफ्ट खरीद रहे हैं और दूसरी तरफ चीन हमारी सीमा पर खड़ा है और हमारे सुरक्षा बल सरहदों की हिफाजत के लिए भीषण ठंड का सामना कर रहे हैं। इन एयरक्राफ्ट के प्रोक्योरमेंट की प्रक्रिया करीब एक दशक पहले यूपीए सरकार के दौरान शुरू हुई थी। बीजेपी के एक बड़े नेता ने कहा कि जिस तरह राहुल यूपीए सरकार के बाकी ज्यादातर पहलों से दूरी बना रहे हैं, शायद विमान प्रोक्योरमेंट प्रक्रिया से भी वो दूरी बनाना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी अपने ही यूपीए सरकार का अपमान भले ही करें, लेकिन तथ्यों का अपमान करना उनके हक में नहीं है। आपको बता दें कि वी वी I P की यात्रा के लिए इन दोनों विमानों का प्रोक्योरमेंट की प्रक्रिया दो हज़ार ग्यारह में शुरू हुई थी, जब ग्रुप ऑफ मिनिस्ट्री के निर्देश पर कमेटी ऑफ सेक्रेटरीज की बैठक हुई थी। उसमें यह फैसला किया गया था कि वी वी I P aircraft के लिए उपलब्ध विकल्पों को एक इंटर मिनिस्ट्री ग्रुप यानी कि आई जी एम एग्जामिन करेगी। आई जी एम के करीब दस बार बैठक हुई और उसने दो हज़ार बारह में अपनी सिफारिश को पेश किया।
V V I P aircraft के लिए दो विकल्प सुझाए गए। पहला, मौजूदा B triple seven E R विमान को वी वी I P के लिए कन्वर्ट किया जाए या फिर नए एयरक्राफ्ट का इस्तेमाल किया जाए, जिसका एयरफोर्स ने ऑर्डर तो दे दिया था लेकिन उसकी डिलीवरी नहीं हुई थी। बाद में मौजूदा विमान में जरूरी बदलाव का फैसला लिया गया। मोदी सरकार ने इन वी वी I P के प्रोक्योरमेंट की प्रक्रिया को पूरा किया। आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक अभी भारत में वी वी I P की यात्राओं के लिए एयर इंडिया के जंबो जेट्स का इस्तेमाल होता है, जो पच्चीस साल से भी ज्यादा पुराने हैं। ये विमान ना सिर्फ लंबी दूरी की यात्राओं के लिए मिसफिट हैं, बल्कि तेल भरने के लिए इन्हें रूट में रुकना भी पड़ता है। वी वी I P की यात्राओं के लिए विशेष तौर पर बनाए गए एयरक्राफ्ट गुरुवार को अमेरिका से भारत पहुंचे हैं। वहीं आपको यह भी बता दें कि दोनों एयरक्राफ्ट दो हज़ार अठारह में कुछ समय के लिए एयर इंडिया के कमर्शियल फ्लीट का हिस्सा भी बने थे, मगर बाद में इन्हें वी वी I P के सफर के लिए विशेष तौर पर पुनर्निर्मित करने के लिए अमेरिका विमान कंपनी बोइंग को भेज दिया गया। इन विमानों में जरूरी बदलाव के बाद इसमें करीबन आठ हज़ार चार सौ करोड़ रुपए का खर्चा आया है। ये विमान अत्याधुनिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम के साथ लैस हैं। इन विमानों को इंडियन एयरफोर्स के पायलट चलाएंगे, ना कि एयर इंडिया के। अब तक वी वी I P aircraft को एयर इंडिया के पायलट चलाते थे। अब देखना होगा कि इस मुद्दे पर राहुल गांधी की आगे की प्रक्रिया क्या होगी। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। देश और दुनिया की ऐसी ताज़ा तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए VK news.